महेंगी प्यास के खिलाफ कॉंगर्स का प्रदर्शन लगातार जा रही है। सीधे तौर पार इन बै graveyard के साथ नारिबाजी के साथ सवाल उठाए जा रहे हैं तो मेंगाई पर कहींन कहीं सरकार को लगातार वपक्ष गेर रहा है तो कैसा है ये मोदी राज इस तरह से निटाग लाइणों के जरी किस दरीए सरकार पर निशर रसाधने की कोशिश है तो ग बढ़ती महंगाई और प्याज के दामों को लेकर किस तरह से नराजगी और विपक्ष भरा बैठा है वो इंतस्रीरों से साफ तोर पर नजर आ रहा है तो गांधी प्रतीमा के सामने कॉंग्रिस का ये प्रदर्शन तो होश में आओ सरकार होश में आओ इस तरह के जो नारे हैं वो लगाए जारे तो देश में प्याज की कीमतों को लेकर आम आदमी एक तरफ विहाल है तो वही राचनतिक दल मोदी सरकार पर इसको लेकर सवाल उठा रहे है और इसी का नाजारा संसत परिसर में देखने को मिल रहा है किस तरह से कॉंग्रिसी कारे करता और नेता और पीची दम्रम भी यहां पर तो जिस तरह से आर्ठिक स्तथी बनी हुई है देश में और रहा को से यह घ्क सिर the rice so yesterday we are raised in the house last the last one last one but the government has not taken any step that's why we are protesting against the government policy of the one in supply not being back in the parliament 12.30 at the ICC, I'm happy to be in Parliament, I can speak. Unfortunately, the government can't suppress my voice in Parliament. आपको बतादे कि कुछ शर्टों की आधार पर उनको ये जमानत दी गई है, जुसके बाद वो जिल से भारा हैं, और ये भी माना जोरा है कि इस प्रेस कॉन्फरेंस में वो सुप्रीम कोट के पैस्पी को लेकर कोई भी जिक्र करते हुए नजर नहीं आएंगे. तो संसत परिसर में कॉंग्रस का प्रदर्शन जो है वो लगता जारी है, बढ़ते प्याज के दामों को लेकर सरकार को घेरने की कोशिश में विपक्ष के कारिकरता और नेता यह संसत परिसर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से लगातार जो है वो सवाल मेंगाई को लेकर मोधी सरकार पर खड़े की जा रहे हैं.